प्यारे दोस्तों हर इंसान के बुहों की बनावट अलग अलग होती है जो उनके वेक्टितु को दरसाती है समंदर सास्त के अनुसार बुहों से आप चाहें ती भी इस्त्री पूर्श की ऐसी बाते जान सकते हैं जो आमतोर पर पता कर पाना कठिन होता है तो आईए देखें आपके बुहें क्या कहती हैं आपके बारे में जिस वेक्टि की बुहें आपस में जुड़ी हुई होती हैं वे स्वार्थी होते हैं लेकिन इनका दामपत्य जीवन अच्छा रहता है यह अपने जीवन साथी से बहुत नहें करते हैं जिन इस्त्री या पुर्स के बोहें सीधी और घनी होती हैं, वै उस्साही और जिन्दा दिली होते हैं, जिन पुर्सों के बोहें छोटी होती हैं वै परिस्रमी होते हैं, जिस इस्त्री के बोहें अर्धि चंद्राकार होती हैं, वै सोभागय साली और सुखी होती हैं, वै मैं महत्व कंशी होती है और अपना नाम और सम्मान खुदर जित करती है। जिन लोगों की बोहें बहुत पतली और कम घणी होती हैं वे काम से जी चुराने वाले होते हैं ऐसे वेक्ति लापरवा भी होते हैं इसलिए महत्वुन काम इनके भरोसे कभी नहीं छोडना चाहिए। जिन इस्त्रियों की बोहों के बाल बड़े होते हैं उनका दामपत्य जीवन बहुत अच्छा नहीं रहता इन्हें पती के सुख की कमी कैसा समेशा रहता है जिन लड़कियों की बोहें तनी हुई होती हैं वे परिवार में अपना प्रभाव दिखाने वाली होती हैं पती के साथ इनके संबंद वह उत अच्छे नहीं रहते क्योंकि इनके बीच प्रेम की कमी रहती है जिन इस्तरी पुर्षों के बहुं काकार दनुस के समान होता है अठात दोनों और जुकी हुई और बीच में से उठी हुई हो वे भागिसाली होते हैं ऐसे व्यक्तिक कलात्मक विश्यों में रूची रखते हैं और आथिक मामलों में हमेशा उन्नतिकी और बढ़ते रहते हैं जिन व्यक्तियों के बहुई जुकी हुई और टेड़ी मेड़ी होती हैं उन्हें जीवन में कई तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ता है इस तरह बहुं वाले पुरुष इस्त्रियों के प्रती आसक्त भी रहते हैं एरा ये प्रियास आपको कैसर लगा ये हमें कोमेंट करके जरूर से जरूर बताएं आप अपनी कोई भी समश्या मुझसे साजा कर सकते हैं कोमेंट के द्वारा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद नमस्काय दोस्तों जैहिंद झाल